Hello friends, welcome to my channel. So हर रोज़ की तरह मैं आज भी Current Feelings का रीडिंग लेकर आई हूँ। Timeless Reading है गाइस, जब भी और जिस भी दिन आपके सामने आ रहा है आप देख सकते हैं। मेल फीमेल कोई भी इसको देख सकते हैं। Single, married, unmarried, divorce video सबके लिए ओपन है। सारे रिलीजन के लोग, सारे कास्ट कल्चर के लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है मेरे पर्सनल रीडिंग के नंबर है। जिनको भी मेरे से पर्सनल रीडिंग लेना है इसी नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होते हैं, यानी आपको पैसा देकर बुक करना होता है। और पर्सनल रीडिंग एक्यूरेट होते हैं तो रीडिंग के हिसाब से आपको रिजल्ट भी दिखता है। और रीडिंग आपकी नेम के हिसाब से होते हैं, बिल्कुल सिक्योर रहता है। हंड्रेड परसेंट सिक्योरिटी के साथ आपको अपनी रीडिंग मिलेगा। और जैसा आप यहाँ पर वीडियो देखते हैं वैसे ही आपको अपनी रीडिंग आप अपनी व्हाट्सएप पे वीडियो के माध्यम से देख पाएँगे, ठीक है, और अपने पास आप रख पाएँगे। तो जिनको भी चाहिए आप लोग इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए। चलिए देख लेते हैं आज के दिन में आपके पर्सन की एनर्जी कैसा है। प्लीज़ जो गाइड करें मेरे व्यूअर्स, जो लोग भी देख रहे हैं उनके लव्ड वन की एनर्जी कैसा है, आज के दिन में क्या सोच रहे हैं, क्या हो रहा है, क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के लव्ड वन की। प्लीज़ जो गाइड करें क्या फीलिंग्स है मेरे व्यूअर्स के लव्ड वन की, क्या एनर्जी है, क्या एनर्जी है मेरे व्यूअर्स के लव्ड वन की। King of swords, eight of wands, nine of wands, fool card, high priestess and the devil, toxic witch, okay, chariot with ten of pentacle, justice. और एक कार्ड आना चाह रहे हैं यहाँ से, three of pentacle, okay, with the judgement. So bottom of the deck है जजमेंट कार्ड, जो कि मेजर डिसीजन Divine इंटरवेंशन को दिखा रहे हैं। सो, एक मेजर डिसीजन आपके पर्सन ले रहे हैं। सो, यहाँ पर एक मेजर डिसीजन आपके पर्सन आज के दिन में ले रहे हैं। ओके, मेजर अरकाना से बहुत सारे मेजर अरकाना आए हैं आज के दिन में, तो आप मान के चल सकते हैं कि आपके पर्सन के लाइफ में आज के दिन में कुछ मेजर हो सकते हैं। सो साइन है यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, कैंसर बहुत स्ट्रॉन्ग है, Libra, Sagittarius and Pisces. तो बहुत सारे मेजर साइन है, रिपीट कर देती हूँ, Cancer, Scorpio, Pisces, Libra and Sagittarius.
इसके अलावा माइनर आर्काना से है Aquarius, Libra, Gemini, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn and water sign जैसे कि यहाँ पर पाइसेस है, कैंसर है, स्कॉर्पियो है, तो ऑल साइन यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। ओके, सो देखिए बहुत जल्द आपके पर्सन आपको रीच आउट कर सकते हैं, कॉल मैसेजेस कर सकते हैं, उनकी तरफ से कोई कम्युनिकेशन आपको रिसीव हो सकता है। कुछ लोगों को इवनिंग के टाइम पे मैसेजेस रिसीव हो सकते हैं, कोई विशेस रिसीव हो सकते हैं, दिवाली का विशेस भी रिसीव हो सकते हैं, इस टाइप की एनर्जी है। और जैसे कि रिसेंटली आपके पर्सन का किसी के साथ रूट कम्युनिकेशन हुआ है, किसी के साथ उन्होंने झगड़े किए हैं या फिर गुस्से से कुछ बोला है, ठीक है, इस टाइप की एनर्जी है। सो आप भी यहाँ पर अलर्ट रहे। यहाँ पर मैसेज कार्ड के साथ किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो अगर उनकी सिचुएशन ख़राब है, उनका मूड ऑफ है, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ है कि आपके साथ भी अगर बातचीत होगा तो यहाँ पर कुछ ना कुछ आ, वो आपको बोल सकते हैं गुस्से से, जो चीज़ आपको अच्छा ना लगे आप जो है उनको कुछ रिप्लाई कर दे, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच थोड़ी बहुत बहस हो जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पर कम्युनिकेशन रिसीव होने वाले हैं। और आपके पर्सन यहाँ पर डर से बाहर आ रहे हैं आज के दिन में, उनको किसी तरीके का चोट पहुँच सकते हैं, स्पेशली हैंड पे, हैंड पे किसी तरीके का चोट पहुँच सकते हैं। और अंदर से काफ़ी इमोशनल है, लेकिन चीज़ों को हाइड कर रहे हैं। जिन भी लोगों के साथ वो उठ बैठ रहे हैं, जिन भी लोगों के साथ वो है, वो फैमिली का हो, कॉलीग्स हो, जहाँ पर भी वो रहते हो, रूममेट्स हो, जो भी हो, वो लोग उनके लिए टॉक्सिक है। उनके साथ रहते हुए भी उनकी बातचीत, उनकी रहन सहन या फिर उनकी एटीट्यूड, बिहेवियर उनको अच्छा नहीं लग रहा है। और कुछ ना कुछ झगड़ा यहाँ पर हुए हैं आज के दिन में, जिसकी वजह से आपके पर्सन उस सिचुएशन से या तो मूव ऑन कर रहे हैं या फिर मूव ऑन करने का डिसीजन ले चुके हैं, ठीक है। प्रैक्टिकली मूव ऑन की एनर्जी है यहाँ पर चैरियट का कार्ड। सो जहाँ पर भी वो रहते हैं थे तो वो रहने की जगह चेंज कर सकते हैं, लोकेशन लोकेशन चेंज कर सकते हैं इस टाइम पे। फैमिली में अगर रहते हैं तो फैमिली से दूर जा सकते हैं। और यहाँ पर कोई लीगल मैटर मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, ठीक है, जस्टिस के साथ जजमेंट कार्ड। सो यहाँ पर कुछ लोग के लाइफ में अचानक कोई लीगल मैटर आ चुका है या फिर कोई लीगल डिसीजन आपके पर्सन ले रहे हैं।
ठीक है, justice and judgement. So major decision मुझे नज़र आ रहे हैं। सो, ये जो लीगल मैटर या तो पैसों को लेकर है या तो फिर फैमिली को लेकर है, ठीक है। सो, ये दो चीज़ है। इसके अलावा बॉटम से फाइव ऑफ कप्स अपसेट है आपके पर्सन, पास्ट के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं या फिर पास्ट की जो भी गलती है उनके बारे में बहुत ज़्यादा सोच के रिग्रेट फील कर रहे हैं आपके पर्सन। सो, चलिए क्लैरिफाई कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या सीन है यहाँ पर और क्या सीन चल रहा है। King of swords card please angel guide करें। किंग ऑफ सोर्ड्स कार्ड क्यों आया है यहाँ पर? King of swords, king of swords को क्वीन ऑफ सोर्ड्स ने क्लैरिफाई किए हैं। सो, कापल के बीच लड़ाई झगड़ा हुआ है, हस्बैंड वाइफ के बीच लड़ाई झगड़े नजर आ रहे हैं, दो फीमेल यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो अगर आ, उनके घर में दो फीमेल है तो फीमेल के साथ यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हुआ है, ठीक है, दो फीमेल नजर आ रहे हैं। तो आप देख लेना आपकी सिचुएशन में, आपके पर्सन के लाइफ में कौन सी दो फीमेल है जहाँ पर लड़ाई झगड़ा है, हो सकते हैं। स्टार कार्ड, तो आप होपफुल रह सकते हैं, आपका विशेष फुलफिल हो सकता है, ठीक है। आपकी तरफ न्यू बिगिनिंग हो सकते हैं अगर आपका नो कॉन्टैक्ट या फिर लेस कॉन्टैक्ट है, और झगड़ा अगर आपके साथ नहीं हुआ है तो डेफिनेटली आप होपफुल रह सकते हैं। और जब भी कॉल मैसेजेस आए तो आप थोड़ा खुद को प्रोटेक्ट करना ताकि आपके साथ झगड़ा ना हो जाए। सोच समझ कर बात करना या फिर थोड़ी बहुत बात करके आप जो है इग्नोर कर सकते हैं ताकि झगड़ा ना हो। एट ऑफ वैंस की एनर्जी क्यों आया है यहाँ पर? एट ऑफ वैंस को एट ऑफ सोर्ड्स ने क्लैरिफाई किया है, किसी ट्रैप्ड सिचुएशन से बाहर आ रहे हैं। एट ऑफ वैंस का मूवमेंट को दिखाते हैं, ट्रैवलिंग को दिखाते हैं, positive changes, rapid changes, opportunities को दिखाते हैं। तो डेफिनेटली जिन भी सिचुएशन में आपके पर्सन ट्रैप थे वहाँ से बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं। हाँ, और आ, कुछ लोगों के लिए शादी से रिलेटेड कोई डिसीजन ले रहे हैं। अगर फैमिली वाले किसी अदर सिचुएशन में फोर्सफुली शादी करवा रहे थे तो उस सिचुएशन से बाहर आ सकते हैं, क्योंकि आपके पर्सन इस टाइम पे खुद की मर्जी का करेंगे और जो उनको सही लगेगा वही करेंगे। और ये भी चीज़ है कि शादी से रिलेटेड कोई डिसीज़न अगर उनके ऊपर फोर्स किया जा रहा है कि आप ये करो तो वो नहीं करेंगे, उस सिचुएशन से बाहर आएंगे। Nine of wands, ओके, नाइन ऑफ वैंस को five of wands with the two of wands ने क्लैरिफाई किया है। लड़ाई झगड़ा हुआ है थर्ड पार्टी के साथ, बहुत बुरी तरीके से लड़ाई झगड़े हुए हैं या फिर हो रहा है, और उस सिचुएशन से आपके पर्सन सक्सेसफुली बाहर आ रहे हैं विक्ट्री के साथ। टेम्परेंस का कार्ड, यहाँ पर पीसफुल रिजोल्यूशन आएगा, Balance आएंगे। सो जो कुछ भी हो रहा है वो सही path पर लेकर आने के लिए हो रहा है, ठीक है, और वो Divine की मर्जी से हो रहा है, क्योंकि टेम्परेंस कार्ड यहाँ पर बुद्धा की एनर्जी को आप देख पा रहे हैं। ये जो लोग हैं बुद्धा की शरण में आ, आ चुके हैं। तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि जो कुछ भी हो रहा है वहाँ पर आपके पर्सन को विक्ट्री मिलेगा और वो सही मार्ग पर आएंगे, सही रास्ता पकड़ेंगे इस टाइम पे, ठीक है। सो आपके लिए पॉजिटिव चेंजेस टाइम पे आ सकते हैं। ओके, फुल कार्ड क्यों आया है? फुल कार्ड को ये सब सोर्स ने क्लैरिफाई किए है with the hermit card, with the king of pentacle card. तो यहाँ पर सोच समझकर आपके पर्सन किसी सिचुएशन में न्यू बिगिनिंग कर रहे हैं और सक्सेसफुली उस सिचुएशन में आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो हो सकता है कि करियर में वो न्यू बिगिनिंग कर रहे हैं, ये भी एनर्जी है क्योंकि किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है। सो इस टाइम पे जहाँ पर भी वो न्यू बिगिनिंग करेंगे वो स्टेबल करेगा, ठीक है, लॉन्ग टर्म बेसिस पे चलेगा, फ्रूटफुल रिजल्ट देंगे आने वाले समय में। और काफ़ी सारे लोगों को अगर इस टाइम पे बार्स बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, बार्स यानी एक साथ बहुत सारा बार्स, जैसे कि इस कार्ड में आपको दिखाई दे रहे होंगे, एक साथ बहुत सारे बार्स है। सो इस टाइप की अगर एनर्जी आपको दिख रहे हैं तो ये मैसेज डेफिनेटली आपके लिए हो सकते हैं। और आपके पर्सन सोच समझ कर एक डिसीजन ले रहे हैं, स्टेबिलिटी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, कमिटमेंट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो आपके साथ वो कमिट कर सकते हैं आने वाले समय में और करियर में शुरुआत कर सकते हैं, ये एनर्जी है। ओके, यहाँ पर हाई प्रीस्टेस क्यों आया है? किसी के मैनिपुलेशन से बाहर आ रहे हैं, किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन से आपके पर्सन बाहर आ रहे हैं, जिस थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से उन्होंने आपका ऑफ़र रिजेक्ट कर दी थी पास्ट में, या फिर अभी भी वो आपके ऑफ़र पूरी तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे, जिस थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से वहाँ पर उनको धोखा मिला है, हार्ट ब्रोकन सिचुएशन है, और उस सिचुएशन से क्विकली बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं आपके पर्सन। नाइट ऑफ वैंस की एनर्जी है। सो कुछ लोगों को आज के दिन में डेफिनेटली कॉल मैसेजेस रिसीव होगा रीडिंग देखते ही। टॉक्सिक विचेस क्यों आया है यहाँ पर?
थर्ड पार्टी को काट अप कर रहे हैं आपके पर्सन, किंग ऑफ कप्स, और यहाँ पर विष्णुदेव की एनर्जी है with the world card. So जो कुछ भी हो रहा है कुछ अच्छा होने के लिए हो रहे हैं। और यहाँ पर two of swords bottom of the deck with the devil, devil को डेविल ने ही क्लैरिफाई किए हैं। सो जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है, जो भी दो राहे पे आपके पर्सन अटके हुए थे, उस सिचुएशन से बाहर आ रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। और थर्ड पार्टी सिचुएशन एंड हो रहा है, वो साइकिल एंड हो रहे हैं, उसके तरफ आगे बढ़ रहे हैं जिनको वो प्यार करते हैं। यहाँ पर ताजमहल की एनर्जी आपको दिखाई दे रहे हैं, जो कि प्यार की एक आ, क्या कहते हैं स्मृति है यहाँ पर। तो डेफिनेटली आपके पर्सन जिसको प्यार करते हैं, जिसको अनकंडीशनली चाहते हैं, किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, जो कि एक रोमांटिक राजा है, प्यार के राजा है। तो डेफिनेटली एक साइकिल एंड हो रहा है, एक डेविल एनर्जी एंड हो रहा है। Chariot card please angel guide करें। चैरियट क्यों आया है यहाँ पर? न्यू बिगनिंग को दिखा रहा है चैरियट। किसी सिचुएशन को काट अप करके आपके पर्सन न्यू बिगनिंग कर रहे हैं अपनी लाइफ में। सो, देखिए यहाँ पर किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड पहले आया हुआ था, ये जो कार्ड है, और यहाँ पर चैरियट को किंग ऑफ सोर्ड्स ने क्लैरिफाई किए है with the ace of cups, और यहाँ पर किंग ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई किया था एस ऑफ वैंस। तो मैसेज सेम है कि कुछ सिचुएशन को काट ऑफ करके न्यू बिगनिंग कर रहे हैं, और यहाँ पर भी देखिए किसी सिचुएशन को काट ऑफ करके न्यू बिगनिंग कर रहे हैं और उसके तरफ आगे बढ़ने की एनर्जी है। Ten of pentacle card please angel guide करें। टेन ऑफ पेंटिकल, फैमिली में किसी टाइप ऑफ टावर मोमेंट नजर आ रहे हैं, लड़ाई झगड़े नजर आ रहे हैं फैमिली में, पैसों को लेकर हो सकते हैं, पैसों को लेकर लड़ाई झगड़े हो सकते हैं फैमिली में। कैसा tower moment? Celebration, ten of swords with ten of swords with the death card, with the wish fulfilment card. So कुछ सिचुएशन एंड होगा ताकि आपकी विशेस फुलफिल हो। कौन से सिचुएशन एंड हो रहा है? क्या पूरी तरीके से एंड हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे, या फिर हो चुके हैं, क्योंकि हम करंट एनर्जीज देख रहे हैं आपके लव्ड वन की। जिनके भी पर्सन लव लाइफ को लेकर जगल कर रहे थे, दोनों सिचुएशन में जगल कर रहे थे, यहाँ पर एक सिचुएशन ख़त्म हो जाएगा पूरी तरीके से। देखिए यहाँ पर आपके पर्सन Balance बना रहे थे, लेकिन Balance नहीं बना पा रहे थे, इम्बैलेंस था, जगलिंग सिचुएशन था। तो दोनों में से कोई एक सिचुएशन एंड होगा और जिनके साथ डेस्टिनी जुड़ा हुआ है वो उस सिचुएशन के साथ आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर टेन ऑफ सोर्स के साथ डेथ कार्ड आप देख पा रहे हैं। सो, जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन था लव लाइफ में वो ख़त्म हो रहे हैं आज के दिन में, या फिर हो चुका है जब भी आप देख रहे हो। और यहाँ पर टेन टेन की भी वाइब्रेशन है, ट्रिपल टेन आ चुके हैं एक ही कार्ड को क्लैरिफिकेशन में। टेन ऑफ पेंटिकल अभी अभी आया है, मैंने देखा है कहीं पे है इसके नीचे शायद। टेन ऑफ पेंट यही तो कार्ड है, टेन ऑफ पेंटिकल का कार्ड, ट्रिपल टेन की वाइब्रेशन है यहाँ पर। So definitely October month endings हो रहे हैं, तो रिजल्ट आपको दिखा कर जाएंगे टेन टेन पोर्टल, राइट, ताकि इलेवन इलेवन स्टार्टिंग से, नवंबर की स्टार्टिंग से आपको न्यू बिगनिंग दिखे। सो लव लाइफ में जो ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे वो एंड होंगे, आपके लाइफ में सेलिब्रेशन आ रहा है, आपकी विशेष फुलफिल होगा। जिन भी सिचुएशन में हैंग थे आपके पर्सन उस सिचुएशन से बाहर आ रहे हैं। और यहाँ पर जस्टिस का कार्ड फिर से एक लीगल मैटर को दिखा रहे हैं, किसी type of legal matter. So ये एनर्जी है आपके लव्ड वन को, और ये क्लैरिफाई किया है टेन ऑफ पेंटिकल को, ठीक है। सो और कुछ कार्ड हम क्लैरिफाई नहीं करेंगे, सेम मैसेजेस है। यहाँ से भी दो कार्ड आया था जो कि justice and three of pentacle है, तो हमने क्लैरिफाई ऑलरेडी कर चुके हैं ये सारे कार्ड्स को, तो सेम ही मैसेजेस आएंगे इनका। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाले हैं। चलो, कुछ लोगों को लग रहा है कि मैम ने जस्टिस को क्लैरिफाई नहीं की, क्यों नहीं किए हैं, थ्री ऑफ पेंटिकल को क्यों नहीं किया है, देख लेते हैं जस्टिस क्यों आया है। आपके साथ न्याय होगा, जो भी डेविल एनर्जी है वो ख़त्म होंगे। माँ दुर्गा की एनर्जी है, माँ काली आ रहे हैं और यहाँ पर माँ दुर्गा की एनर्जी है, तो जो भी डेविल एनर्जी है वो ख़त्म होगा। आपको बहुत जल्दी न्यूज़ मिलने वाला है किसी तरीके का, हिडन, कुछ हिडन चीज़ आपके सामने आ सकते हैं, वो भी थर्ड पार्टी से रिलेटेड। थर्ड पार्टी यहाँ पर पैसा को लेकर बहुत सपना सजा रहे हैं, उनको बस अपनी ही दुनिया में खोए रहनी है और अपनी ही जो आ, कहते हैं ना कि शौक है उनको पूरा करनी है। ये है थर्ड पार्टी की energy with the pentacle, eight of pentacle card. So फिर यहाँ पर एट एट की भी एनर्जी है जो कि कर्मा रिलीज को दिखा रहा है, क्लैरिफाई किया है जस्टिस को। सो जस्टिस शनि महादेव का काम है, तो आप समझ पा रहे हैं यहाँ पर कर्मा रिलीज की एनर्जी है। Three of pentacle, आपके पर्सन थर्ड पार्टी के साथ ब्रेकअप सिचुएशन है, नो कांटेक्ट है, बातचीत नहीं हो रहा है थर्ड पार्टी के साथ, और एक न्यू बिगनिंग करने के लिए वहाँ से मूव ऑन कर रहे हैं। किसके साथ? अपनी लवर्स के साथ, अपनी सोलमेट के साथ, या फिर जिनके साथ भी उनको लगता है कि स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ट्रू Love है, उनके साथ वो मूव ऑन कर रहे हैं। Divine के जितने भी कार्ड्स हैं सारे आ चुके हैं इसमें, आप देख पा रहे हैं। विष्णुदेव की एनर्जी आया था और यहाँ से माँ दुर्गा की एनर्जी है, गौतम बुद्ध की एनर्जी है और यहाँ से गोपाल जी की एनर्जी है। तो सारे ही कार्ड्स यहाँ पर आ चुके हैं। सो, देख लेते हैं नेक्स्ट एक्शन। नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाले हैं, प्लीज एंजल गाइड करें। माय गॉड, ट्रिपल टाइम यहाँ पर मैसेजेस की एनर्जी है। ह्यूज ऑफ लोगों को मैसेज रिसीव होने वाले हैं आपके पर्सन की तरफ से। क्या मैसेज रिसीव होगा, क्या बोलेंगे, कॉल करेंगे तो तो कार्ड आया है, देखते हैं। मैजिशियन, जो आपने Manifest किया था वो विशेष पूरा हो चुके हैं। सो, जिनका भी नो कांटेक्ट सिचुएशन था, कांटेक्ट होने वाले हैं, क्योंकि आपने Manifest किया है कि आपके पर्सन आपको कॉल मैसेजेस करे। Love लाइफ में Reunion तो होगा ही होगा, साथ ही साथ यहाँ पर वाइस काउंसलर की एनर्जी है विद the hierophant card, तो शादी होगा यहाँ पर, love marriage, Love का marriage marriage होने की पॉसिबिलिटीज यहाँ पर है। ठीक है, प्यार की इक्वल गिव एंड टेक होगा, साथ ही साथ यहाँ पर marriage होगा। फोर और फाइव ऑफ सोर्ड्स कार्ड, जहाँ पर भी वो Balance बना के चल रहे थे, जिन भी सिचुएशन में वो Balance या फिर कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे थे, वहाँ पर लड़ाई झगड़े की एनर्जी है। बॉटम से है विश फुलफिलमेंट, आपकी विशेष फुलफिल होगा, एक सिचुएशन पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे with the ten of swords. और यहाँ पर भी एक डोर ओपन है और यहाँ पर देखिए बैग पैक करके रेडी है आपके पर्सन कहीं जाने के लिए, खुद को बिल्कुल मूव ऑन करने के लिए रेडी कर चुके हैं। और यहाँ पर दी ड्रीमर की एनर्जी है, न्यू बिगनिंग। सो देखिए आने वाले दस से नौ दिन के अंदर यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को ये रिजल्ट देख चुके होंगे पूरी तरीके से विद the justice card फिर से। तो जितने भी मैं डेक यूज़ कर रही हूँ सेम टू सेम मैसेजेस यहाँ पर रिसीव हो रहा है। कार्ड जो है रिपीट हो रहे हैं, same card same message. So एक तरफ एंडिंग है, दूसरी तरफ न्यू बिगिनिंग है, विश फुलफिलमेंट है। सो, अभी तक Reunion का कार्ड नहीं आ रहे थे, मैसेजेस के कार्ड आ रहे थे। तो नेक्स्ट एक्शन में आने वाले दो से पाँच दिन के अंदर, ठीक है, दो से पाँच दिन के अंदर काफ़ी सारे लोगों का Reunion होगा। इवन आपके पर्सन कॉल करके आपको मिलने बुला सकते हैं और कुछ लोगों का शादी फिक्स्ड हो सकता है, लाभ कम अरेंज हो सकता है, या फिर जो कुछ भी हो रहा है, ये जो Divine इंटरवेंशन है, थर्ड पार्टी रिमूविंग प्रोसीड्योर चल रहे हैं तो वो आपकी परमानेंट Union या फिर शादी के लिए हो रहा है। तो ये आपने Manifest किया हुआ है पहले से। सो आपकी Manifestation फुलफिल हो रहा है, आपके विशेष फुलफिल हो रहे हैं, जितना भी डिज़ायर था आपका Love लाइफ को लेकर वो सारे डिज़ायर फुलफिल होते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर क्या लिखा है आप एक बार देख लीजिए। Wishes come true, your dreams become reality, a magical time of life, good fortune, faith in the universe that all will be well. तो आप यूनिवर्स के ऊपर फेथ रखें, अल्टीमेटली एट लास्ट सब कुछ सही होगा और आपके लिए अच्छा होगा जो भी होगा। चलिए देख लेते हैं गाइडेंस। प्लीज जो गाइड करें इस टाइम पे मेरे व्यूअर्स को कौन सी गाइडेंस फॉलो करने की ज़रूरत है। इस टाइम पे मेरे व्यूअर्स को कौन सी गाइडेंस फॉलो करने की ज़रूरत है। गोल्ड फिश भी आ चुका है जो कि गुड लक का साइन है। वाह, वेरी गुड। यहाँ से पैरोट देखते हैं, तीन कार्ड, तीन चार कार्ड आ चुके हैं, तो इतना सारा कार्ड मैं नहीं लूँगी। ये कार्ड अनफोल्ड हुआ है गोल्ड फिश का। I am so incredibly lucky, I have many blessings in my life. तो आप लकी फील करोगे आने वाले समय में, जो भी ब्लेसिंग्स है सब कुछ आपके लाइफ में आ रहा है। बहुत सारे ब्लेसिंग्स है आपके लाइफ में आ रहे हैं। Many blessings in my life. I am fortunate. आप खुद को बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट मानोगे, भाग्यशाली मानोगे। I have excellent business skill, I earn an unlimited income doing what I love. तो यहाँ पर अगर आपके करियर में भी आप बहुत मेहनत कर रहे थे लेकिन आपको अपनी स्किल के हिसाब से, मेहनत के हिसाब से रिजल्ट नहीं मिल रहा था, इनकम नहीं आ रहे थे, तो यहाँ पर आपको वो इनकम रिसीव होने वाले हैं। स्पेशली जो भी अपनी अपनी path पर हो, जो भी यहाँ पर खुशी से काम कर रहे हो, जो चीज़ करना आपको पसंद है, अपनी पैशन के साथ आप काम कर रहे हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको इनकम मिलेगा, अनलिमिटेड इनकम मिलेगा। Abundance and prosperity are constantly flowing in my life. Abundance and prosperity आपके लाइफ में आ रहे हैं। I embrace joy, harmony and inner peace on all levels. तो देखिए ऑल लेवल्स पर आपको इनर पीस महसूस होगा, हार्मनी महसूस होंगे, खुशियाँ महसूस होंगे। तो बहुत ही एक प्यारी सी कार्ड है, गुड लक का कार्ड है, तो इसको क्लेम कीजिए। यही एक कार्ड आपके लिए कमाल कर देंगे अगर ये गाइडेंस आपके लिए हुआ तो। तो डेफिनेटली क्लेम कीजिए। और एक कार्ड रीड करते हैं जो कि अनफोल्ड हुआ है यहाँ पर।
क्लैम की एनर्जी है। It is easy for me to take time for contemplative thought. तो कुछ चीज़ों को सोचने के लिए आप टाइम निकालें और थोड़ा साइलेंट होकर बैठिए अकेले में और सोचिए। I am observant of thoughts, word, feeling and action. They the way to my future is clear and bright. तो आप क्या बोल रहे हो, कैसे आप बिहेव कर रहे हो, आपका फीलिंग्स कैसा है, क्या काम कर रहे हो, क्या एक्शन ले रहे हो, ये सारी चीज़ें आपको फ्यूचर पे क्या रिजल्ट देंगे, क्या पॉजिटिव रिजल्ट देंगे, क्या अच्छा रिजल्ट देंगे, तो इसके बारे में थोड़ा सोचिए। जो भी आप काम कर रहे हैं, जो भी आप बोल रहे हैं दूसरों को, या फिर जैसा आप फील कर रहे हैं, मान लीजिए आप पास्ट के बारे में फील कर रहे हैं, बहुत नेगेटिव फील कर रहे हैं, क्या वो बाद में आपको पॉजिटिविटी देगा? तो ये आंसर आपको खुद के पास होना चाहिए यस और नो में। या फिर आज आप जो काम कर रहे हैं, क्या आपका इंट्यूशन ये गाइड कर रहा है कि वो काम आने वाले समय में आपको फ्रूटफुल रिजल्ट देंगे? तो ऐसे आपको सोचना चाहिए। My mind is completely clear, तो तब जाके आपके माइंड में क्लैरिटी आएगा कि कौन सी path या फिर काम आपके लिए सही है। My focused intent aligns me with my highest good, तो यही जो चीज़ है आपको अपनी हाईएस्ट गुड के साथ जोड़ देंगे, राइट। जिराफ की एनर्जी है। काफ़ी सारे लोगों को सक्सेस मिल सकता है, आपको बस इमेजिनेशन करनी है, ठीक है। थर्ड आई पे सोचना है या फिर बहुत ज़्यादा सोने के पहले जो चीज़ आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करना चाहते हो उसको सोचिए जितना पॉसिबल है, और हर रोज़ कीजिए, मिनिमम वन मंथ कीजिए, सो आपको उस चीज़ में सक्सेस मिल सकता है। Divine आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, Divine प्रोटेक्शन आपको मिल रहा है। इस टाइम पे आपको नॉलेज मिलेगा। I easily maintain awareness of the intended outcome and release destruction. जो भी चीज़ आपको डिस्ट्रक्शन दे रहे हैं, नेगेटिविटी दे रहे हैं, आपको भटका रहे हैं, आपका ध्यान भटका रहे हैं, उन सारी चीज़ों से आपको डिस्टेंस क्रिएट करनी है। आपको इंटुएटिव होनी है और सोचना है कि जो भी काम कर रहे हो वहाँ पर क्या आपको पॉजिटिव आउटकम मिलेगा, तो सेम मैसेज है। और आपको पॉजिटिव रहनी है और ये सोचना है आपका लाइफ बिल्कुल फुलफिल्ड है, हैप्पी हो आप, तब जाके आने वाले समय में भी आपका फ्यूचर फुलफिल्ड रहेगा और हैप्पीनेस में भर जाएंगे। ऐसी गाइडेंस है।
ओके, और ये भी माइंड आप रखो, जो लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हो, बहुत जल्दी चिढ़ जाते हो, तो आपकी जो बिहेवियर है, आपकी जो बातें हैं, आपकी जो एक्शन है, वो दूसरों को तो हार्म नहीं पहुंचा रहे, दूसरों का क्षति तो नहीं कर रहे, आप ऐसे बात कर रहे हो दूसरों को हार्ट तो नहीं कर रहे हो, ठीक है, या फिर आपकी काम से दूसरे लोग परेशान तो नहीं हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में सोच के आपको आगे बढ़ना चाहिए। और जहाँ पर भी आप काम करते हो, रहते हो, वहाँ पर Balance तरीके से रहने की कोशिश कीजिए, हमेशा खुश रहने की कोशिश कीजिए, दूसरों को खुश करने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं पॉसिबल है, कोई इंसान आपके लिए बहुत ही टॉक्सिक है, अच्छा नहीं है, तो उनसे आप डिस्टेंस क्रिएट कीजिए, ठीक है। पैरोट की एनर्जी है यहाँ पर। सो कलर एंड क्रिस्टल के साथ आप काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जिनके भी लाइफ में ब्लॉकेजेस आ रहे हैं तो आप क्रिस्टल पहन सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, या फिर कलर थेरेपी को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हर एक चक्रा का एक एक करके कलर होता है, तो अगर आपको लगता है कि आपका चक्रा Balance नहीं है तो आप एक बैंगल ऐसा पहनिए जहाँ पर आ, सारे कलर्स हो, सेवन चक्रा की कलर्स हो, ठीक है, ताकि आपको कलर थेरेपी मिले, हीलिंग मिले। और जेम स्टोन आप यूज़ करते हो, जिनको लग रहा है कि जेम स्टोन्स या फिर क्रिस्टल आपको हीलिंग दे सकते हैं, आपको विश्वास है तो आप उनको पहन सकते हैं। और जो भी लोग जो भी लोगों को अपनी लाइफ में सक्सेस मिल चुका है उनको आप फॉलो कीजिए, उनके हैबिट्स को, पाथ्स को आप फॉलो कीजिए, ताकि आप अपनी लाइफ में इम्प्रूवमेंट लेकर आ सके। और हमेशा खुद के लिए स्टैंड लीजिए, ऐसा नहीं है कि आपके साथ गलत हो रहा है, कोई आपको नीचा दिखा रहा है, छोटा दिखा रहे हैं, या फिर कोई आपको बेवजह ही कुछ बोल रहे हैं और आप चुप है, तो यहाँ पर आपको बोलने की ज़रूरत है खुद के लिए। Speak up for myself. I shine my light brightly and acknowledge my magnificence. So आपको साइन करना चाहिए लाइट की तरह, ब्राइट होना चाहिए स्टार की तरह। और ये सोचना है I am brilliant, gorgeous and fabulous. तो आपको खुद को ये आ, समझना है, तब जाके लोग समझेंगे आपको। खुद की वर्थ पहले आप खुद समझें, उसके बाद दूसरे लोग भी आपको वैल्यू करना सीख जाएंगे। सो, बहुत सारे गाइडेंस कार्ड आज आ चुके थे, तो मैंने कोशिश की है जितना डिस्क्राइब किया जाए। सो, आपका हार्डवर्क आपको रिजल्ट दे सकते हैं और राइट टाइम में राइट पीपल आपके साथ कनेक्ट होंगे, ऐसा एंजल बोल रहे हैं। हेल्थ इशू है तो गुड हेल्थ आएगा, पॉसिबिलिटी आ सकते हैं आपके लाइफ में, फ्रेंड्स, अच्छे फ्रेंड्स मिल सकते हैं। जो भी कर रहे हो एंजॉय करते हुए करो।
I am grateful and fortunate for all that is good is my life. So आप खुद को ग्रेटफुल मानिए, फॉर्चुनेट मानिए, जो कुछ भी आपके लाइफ में अच्छा है उसके लिए, जो कुछ भी अभी भी आपके लाइफ में अच्छा है उनके लिए ग्रैटिट्यूड शो कीजिए, यही एंजल आपको बोल रहे हैं। सो, एक साथ बहुत सारे कार्ड्स आ गए थे गाइस, तो मैंने एक्सप्लेन कर दी है। सो, जो लोग इतना टाइम सुने हैं मेरी रीडिंग्स को और आपको अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली लाइक करें, कमेंट करें। चैनल पे न्यू आए हैं, रीडिंग अच्छा लग रहा है, हर रोज़ मैं इस रीडिंग को पोस्ट करती हूँ, तो चैनल नेम डेफिनेटली याद रखें, Angel Dream 111 Tarot, ठीक है। और सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर रीडिंग अच्छा लग रहा है तो। फिलहाल tata, take care yourself and thanks for watching guys.